मैं बीपी सिंह आज आपको आर्गुमेंट प्रिंसिपल के बारे में बता रहा हूं, क्योंकि ये रुचेज जो थ्योरम है उसमें यूज होता है और रुचेज थ्योरम इंपॉर्टेंट है। चलिए पहले इसे देखते हैं आर्गुमेंट प्रिंसिपल क्या होता है। If f z is meromorphic function, meromorphic function क्या होता है? वही एनालिटिक की डेफिनेशन है जो रेसिड्यू के लिए होती है। Inside a close contour C, कोई क्लोज कंटूर लेंगे उसके अंदर है C, and has no zeros on C, और बाउंड्री पर कोई जीरो नहीं होंगे ऑन सी पर, बाउंड्री पर ये यहाँ यहाँ पर नहीं होंगे, अंदर होंगे। और कह रहा है N is the number of zeros, जो जीरोज भी होंगी तो वो कितने हैं, एन। पी क्या है, नंबर ऑफ पोल, हम पोल्स निकालेंगे पी पर, तब इनसाइड सी, सी के अंदर ही निकलेंगे, बाहर तो निकल ही नहीं सकते। Then prove that one upon two pi I C f dash z upon f z equal to N minus P. आपसे रिक्वेस्ट है, इससे पहले आप पर कोची रेसिड्यू थ्योरम वो पूरी आनी चाहिए, ठीक है। चलिए, तो मैं कोई फंक्शन मान रहा हूं कोची रेसिड्यू के लिए जो जीरो ऑर्डर हो, और ऑर्डर उसके लिए मैं कोई एन मानूंगा और फिर पी मानूंगा। तो मान लीजिए लेट जेड बराबर a be zeros of order n, ठीक है। मान लो लेट जेड बराबर a be zero zeros of order n, ठीक है। तब इसके लिए कोची रेसिड्यू में डेफिनेशन थी, यहां से चल रहा है, तो कोची रेसिड्यू में इसकी डेफिनेशन थी। Then by definition क्या थी मेरे बच्चों, f z equal to z minus a की power n into phi z. अब ये जो फाई जेड फंक्शन है ये देखना है मुझे, वेयर फाई जेड एक मान लो ये क्या है, एनालिटिक है काय पर, ए पर, लेकिन ये जीरो के बराबर नहीं होगा। तो मैं इस बात को लिख रहा हूं, where phi z is analytic और फाई ए, अगर मैं यहाँ ए रखूं तो फाई ए बराबर नहीं होगा जीरो के, ठीक है। जब फाई ए बराबर जीरो के नहीं होगा तब दोनों इसको हम अब सॉल्व करेंगे। तो इसको मैं क्या करूं, इसका मुझे रेजिड्यू निकालना है। चलो डिफरेंट लॉग लेते हैं, पहले लॉग लेकर इसे सॉल्व करते हैं। सो that ये मैं नंबर मान लूं इसका, चलो यहाँ नंबर वन मान लिया। So that taking log both side, तो ये बन गया मेरे बच्चों लॉग एफ जेड। इसे डायरेक्ट खोल रहा हूं मैं अब, N log Z minus A plus log phi Z, ठीक है। इतना तो आप जानते होंगे अलग तोड़ना, क्योंकि मुझे ये रेजिड्यू भी निकालना है और ये एन नंबर निकालना है, इसलिए मुझे लॉग लेकर डिफरेंशियल करना पड़ेगा। करते हैं चलो differential with respect to Z both side. ये F dash Z upon F Z समझ गए, लॉग के अकॉर्डिंग वन अपॉन जेड का एफ डैश जेड, ये N upon Z minus A ये वाला प्लस लॉग के according one upon phi Z, phi Z का phi dash Z upon phi Z, ये नंबर टू मान लो। आइए अब मैंने ऊपर लिखा है कहीं फाई जेड इज एनालिटिक लिखा है ऊपर, तो मैं यहाँ कह रहा हूं फाई जेड इज एनालिटिक है चूंकि, तो गारंटी की बात phi dash Z is also analytic, analytic होगा, ठीक है। जब ये एनालिटिक होगा तब इसीलिए phi dash Z upon phi Z total is also analytic. जब ये एनालिटिक होगा तो कोची से C phi dash Z upon phi Z करूं तो इसका मान जीरो होगा। क्या होगा? जीरो। अब देखिए मैं थोड़ा शॉर्ट कर रहा हूं, तो ये तो जीरो हो गया, तब बाई सेकंड से F dash Z upon F Z has. क्या रखा है इसके पास, देखो रेसिड्यू तो एन है और पोल कितने पे बन रहा है, ए पर, ठीक है। तो has simple pole at Z बराबर ए, जेड बराबर ए, ये तो कट जाता, रेसिड्यू कितनी बचती एन, तो लिख दो यहाँ विद रेसिड्यू एन बची। अब सपोज करो इसका भी मैं इंटीग्रेशन लेता ना बेटा, और जब इसे सॉल्व करता तो यही आंसर आता और इसका मान क्या हो जाता, जीरो। तो ये हमें रेसिड्यू मिल गई एन। अब मुझे ऐसे ही दोबारा फिर फंक्शन लेना पड़ेगा, फिर इतना ही बड़ा यहां से हल करना पड़ेगा, जो रेसिड्यू उसकी निकालूंगा पी, और पी मुझे लानी है माइनस में, तो देखो मैं यहां बदल रहा हूं। आगे चलिए, अगेन ये लेट जेड बराबर जो ए लिखी थी, अब क्या मैं लिख रहा हूं लेट जेड बराबर b, b zeros of order, अब क्या मान लिया पी, पहले एन माना था, then by definition. तो मेरे बच्चों यहां तो मैंने इधर लिया था, अब के मैं यहां लूंगा ऐसे जेड माइनस किस पर, बी पर, ऑर्डर कितना है पी इंटू एफ जेड। दूसरा एक फंक्शन बनाना पड़ता है, ऊपर फाई जेड लिखा था, यहां साई जेड, ठीक है। अब मैं यहां लिख रहा हूं वेयर साई जेड, वहां तो मैंने लिखा था ऊपर फाई जेड is analytic है, यहां साई जेड is analytic, और यही लिख देता हूं ये और शर्त है, यहां बी रखूं जिस पर ये बन रहा है, तो साई बी बराबर नहीं होगा, तो इसका मैं लॉग ले रहा हूं और डिफरेंशियल संग के संग कर रहा हूं, ठीक है। या मान लो अब वो मानी थी सेकंड, ये third, by third taking log both side, तो ये बनेगा मेरे बेटा पी लॉग Z minus B into, चलो अलग अलग तोड़ देता हूं, प्लस लॉग एफ जेड बराबर लॉग साई जेड। कोई शक? ठीक, चलिए ऊपर लिखते हैं अब इसे, करिए फिर differential with respect to Z, P upon Z minus B plus ये वन अपॉन एफ जेड का F dash Z upon F Z, इधर psi dash Z upon psi Z, या इधर ले जाओ तो F dash Z upon F Z equal to minus P upon Z minus B plus psi dash Z upon psi Z. ठीक, अब हमने क्या बताया था ऊपर कि साई जेड इज एनालिटिक, तो psi dash Z is also analytic, लिख लेना एनालिटिक, इसीलिए psi dash Z upon psi Z is also analytic. ठीक, इसीलिए C psi dash Z upon psi Z D Z किसके बराबर, कोची रेसिड्यू से जीरो के। अब ये क्या बचा यहां ये देखना है, फिर, फिर F dash Z upon F Z has simple pole, simple pole of, कहां पे निकाला था सिंपल पोल, बोलो बेटे कहाँ चले गए, शुरू से देख लो यहां से तो आप उधर बच गया दिखे था शायद छिप गया था, ये निकाल दिया, differential with respect to Z ले लिया, एफ डैश जेड ये इधर गए, psi Z is analytic, psi dash Z is analytic, तो या के बटे करूं तो ये भी एनालिटिक होगा, तो कोची से इसे किसके बराबर रखेंगे, जीरो के। अब ये बचा, ये चीज क्या है, ये रख रहा है बेटा साई जेड क्या बच, बच रहा है, सिंपल पोल रख रहा है एट जेड बराबर बी पर, simple pole at Z equal to B पर, कहा या बी पर। और भैया जी विद रेसिड्यू कितनी है, Residue minus P, ये कट जाएगा ना बेटा, रेजिड्यू निकालेंगे तो आप कट जाएगा ये, तो माइनस पी तो बचता। चलो ऊपर लेते हैं, हम्म। चलिए तो इसका ये आया बेटा माइनस पी और ये आया एन, ठीक है, दोनों माइनस पी और एन आए, तो बाई कोची रेजिड्यू थ्योरम से one upon two pi I C, मैंने कहा था ना कि इंटीग्रेशन यहाँ लगाया वहां दोबारा बता दूंगा, F dash Z upon F Z D Z कितना था, sum of all residue within C. तो कितना निकला था ऊपर, तो मैंने एन निकाला था, कहाँ है एन, ये रहा, तो वहां लिखूंगा सिग्मा एन, यहां निकला है पी माइनस के, तो plus minus sigma P, sigma N minus sigma P, ये कैपिटल एन माइनस पी, ये प्रूफ था। फिर समझ लो, यहाँ इधर देखो, ये इंटीग्रेशन ही तो होता है यहाँ one upon two pi I, two pi I यहाँ जो लिखोगे क्या में चले होगा जीरो में, ठीक है। तो इसका निकाल लिया था आपने रेजिड्यू, ये निकाल दिया, कितने उसका निकला था रेजिड्यू, काय पे निकला था रेजिड्यू एन, और किस पे निकला था जेड बराबर ए पोल पर, पोल इसका क्या है ए, रेजिड्यू एन है, इसका इंटीग्रेशन करी किया। ऐसे ही इसका इंटीग्रेशन करोगे आप, इसका तो निकल आएगा माइनस पी तो रेजिड्यू और काय पर है जेड बराबर बी पर, ये क्या हो जाएगा कोची रेजिड्यू थ्योरम से जीरो। ये और दोनों इसकी तो रेजिड्यू तो पूछा, रेजिड्यू इसकी तो मिली हमें माइनस पी और इसकी मिली माइनस एन, कितना आ गया एन माइनस पी, ठीक है। चलिए एक थ्योरम और बताते हैं आपको, Rouche's Theorem, ठीक है। आइए Rouche's Theorem क्या कहती है, if F Z and G Z are analytic within and on a close curve C. मैं एक कर्व बना लेता हूं, चलो ये बना ली क्लोज कर्व, ये बाउंड्री सी है और ये कह रहा है एफ जेड जी जेड दोनों एनालिटिक हैं इसके अंदर, बाहर नहीं, बाउंड्री से अंदर, within C, and G Z और एफ जेड ऑन सी, तो यहां पर बाउंड्री पर दो फंक्शन है एफ जेड, ये बड़ा है काय से, जी जेड से, ये कह रहा है। तब F Z and F Z plus G Z, ये एफ जेड और फिर दोनों को जोड़ूं, have same number of zeros inside C, इसके अंदर जो कि दोनों सेम नंबर रखते हैं। ये Rouche's Theorem है। आइए अब इस प्रूफ करते हैं। ये क्वेश्चन ही समझ समझ के हमें प्रूफ करना होगा, ठीक है। चलिए, इसने ये चीज दे रखी है, जी जेड का mod is less than F Z का मॉड ऑन सी, ये सब दे रखा है। चलिए इसी लेके चलते हैं। पहले जी जेड का mod is less than F Z का मॉड, और कहाँ ये बाउंड्री पर, ऑन सी। तो मैं एक बात बताऊं, जी जेड का मॉड अपॉन एफ जेड का mod is less than one है गो ऑन सी पर। इसका मतलब ये हुआ दावे के साथ कि जो एफ जेड है वो बराबर नहीं है जीरो के। पहली बात तो ये समझ लो किसके बराबर नहीं है वो, जीरो के। अगर यहाँ जीरो होता तो इनफाइनाइट हो जाता, बड़ा हो जाता। अदरवाइज मैं दूसरा भी दिखा रहा हूं, otherwise G Z upon F Z का जो मॉड है will be infinite and not और लेस देन वन भी नहीं होता, ये भी लिख देता हूं चलो, and not less than one, and not less than one, one के बराबर फिर समझ लो, अगर ये लेस देन वन है तो इसका मतलब ये जीरो के बराबर नहीं है, जीरो के बराबर होता तो अनंत हो जाता। जब जीरो के बराबर नहीं है तो इसका जो बिल भी है, अदरवाइज अगर जीरो के बराबर होता तो क्या लिखा अदरवाइज जीरो के बराबर होता तो क्या होता, इनफाइनाइट होता और एक से कम होता ही नहीं। यहां तक की कोई परेशानी, जब एक से कम नहीं होता तब आल्सो मैं दूसरी शर्त और ले रहा हूं, आल्सो एक और शर्त है F Z plus G Z, इन दोनों का मोड बड़ा है एफ जेड से, किससे, लेकिन कब बड़ा होगा, जब जी जेड बराबर नहीं हो जीरो के। मैं यहाँ चलो ऐसे लिखे देता हूं, व्हेन कब होगा, जब जी जेड बराबर नहीं हो जीरो के। कुछ भी हो, यहाँ नेगेटिव में हो तो पॉजिटिव हो जाएगा, चलो मॉड है तभी तो ये शर्त पूरी होगी। ये दोनों बड़े होंगे एफ जेड से, कब, जब जी जेड बराबर नहीं है जीरो से। चूंकि शर्त में जो दे रखी है वो ऐसे दे रखी है, जी जेड का mod is less than F Z के मॉड के बराबर, ये दे रखी है शर्त में क्वेश्चन में, ठीक है। जब ये बराबर नहीं है जीरो के तो हंड्रेड परसेंट मैं या जोड़ूं ऐसे एफ जेड करूं और जी जेड करूं तो ये भी जीरो के बराबर। सपोज करो जब ये जीरो के बराबर ना है, कुछ भी लिखा है दस बीस पचास जो भी कुछ लिखा है तो जीरो के बराबर होगा ही नहीं। इससे क्या सिद्ध हुआ, हेंस अतः नाइदर एफ जेड, एक तो मैंने ये एफ जेड ले दिया, nor F Z plus G Z दोनों हैज जीरोज ऑन सी। यहां तक की कोई परेशानी? अब मान लो लेट, ये मैंने सब शर्त दिखा दी, इसके अकॉर्डिंग दोबारा समझा दूंगा। लेट कैपिटल एफ जेड बराबर मान रहा हूं मैं G Z upon small F Z. कोई शक? इसे मैं ऐसे भी लिख सकता हूं, G Z equal to capital F Z into small F Z. Z तो हमें पता है फंक्शन है, मैं अब ऐसे लिख रहा हूं G equal to capital F into F. या कोई एक बार डिफरेंशियल कर लूं तो जरूरत पड़ेगी, इसकी मल्टीप्लाई इसका डिफरेंशियल, अब पहले का डिफरेंशियल इसकी मल्टीप्लाई। यहां तक कोई परेशानी? ठीक है। अब मान लो let n be the number of zeros, मान रहा हूं मैं let n be the number of zero of f plus g की मान ले एन वन कह दो चलो यार, और N two be the number of zero of केवल स्मॉल एफ की कह दे। और ये दोनों कहाँ हैं, मैं यही लिख देता हूं, दोनों इनसाइड सी। मैं इसकी वो रेजिड्यू भी चाहिए, पोल्स भी चाहिए, तो पोल में इसके जीरो लिख देता हूं। मान लेता हूं let these function has no poles, क्योंकि पोल्स की मुझे जरूरत ही नहीं है, मुझे तो ये Rouche's Theorem में पोल्स की जरूरत ही नहीं पड़ती है। That is जो पोल मैंने ऊपर वहां बताए थे तो P बराबर है वो जीरो। क्या हो गया, P बराबर जीरो। अब हम जानते हैं वी हैव, अभी जो थ्योरम प्रूफ कराई थी मैंने, N one minus zero one upon two pi I C, ऊपर हुआ एफ डैश लिख रहा था, यहां लिख रहा है F dash plus G dash, upon नीचे एफ लिख रहा था, यहां एफ प्लस जी और डी जेड, इसमें अंदर जेड है, मैंने लिखे नहीं है, ठीक। एन टू माइनस जीरो, वही जो पी बराबर जीरो, ये भी one upon two pi I C, ये माना है केवल मैंने एफ, तो F dash upon F D Z. यहां तक कोई परेशानी बोलिए। फर्स्ट माइनस सेकंड लिख रहा नहीं हूं, डायरेक्ट कर रहा हूं। N one minus N two equal to one upon two pi I C F dash plus G dash upon F plus G D Z minus one upon two pi I C F dash upon F D Z. कोई शक? चलिए मैं अगले पेज पे लेता हूं, यहाँ आएगा नहीं फिर भी क्या फायदा, ठीक है। चलिए मैंने लिख लिया, ठीक है। अब सॉल्व करते हैं इसे। One upon two pi I C, F dash तो ज्यों की त्यों रहने दो, जी डैश की वैल्यू लगाओ। अभी मैं पहले पेज पर जी डैश का मान निकाला था, क्या था, small F capital F dash plus capital F small F dash upon F plus G की वैल्यू बताइए, जी की small F into capital F D Z minus one upon two pi I C F dash upon F और डी जेड, ठीक। One upon two pi I C एलसीएम लो तो इसकी यहाँ में मल्टीप्लाई, इसकी यहाँ में सब कॉमन ले रहा हूँ, ठीक है। एलसीएम ये माइनस करना है बस इसमें से, F F dash plus F square F dash plus F F F dash minus F dash की यहाँ में कर दो, F F dash minus F dash F capital F upon F plus F F into small F, और अब लिख दो बाहर टी जेड। ये सब कॉमन आ गया, ठीक है। सॉल्व कर दिया मैंने, कुछ कटा, एक तो मुझे ये दिख रहा है और तो कुछ नहीं कट रहा, एक ये भी दिख रहा है, देखो ये और ये, क्या बचा, ये बचा स्मॉल एफ स्क्वायर। यहाँ से अगर एफ कॉमन ले लो तो स्मॉल एफ स्क्वायर भी कट जाएगा, तो सिर्फ बचेगा one upon two pi I C capital F dash upon one plus F और डी जेड। यहां तक कोई परेशानी बोलो? चलिए, क्योंकि एफ जेड एनालिटिक है, मैं यहां रब पे लिख रहा हूं या फेयर ही समझ लो, क्योंकि एफ इज एनालिटिक तो F dash is also analytic, तो F dash upon one plus F is also analytic, ये सब लिख लेना। सो दैट बाई कोची से one upon two pi I C F dash upon one plus F D Z is also zero. तो इस प्रकार ये मैंने क्या कर दिया, जीरो। किसके बराबर चल रहा था, इसका मतलब एन वन बराबर एन टू, ये सेम है, यही प्रूफ करना था। इससे अगली वीडियो में मेरे बच्चों में एग्जाम्पल बताऊंगा चार पांच, ठीक है। तो ये दोनों थ्योरम अच्छी तरह से आनी चाहिए, ठीक है। अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो अगले एग्जाम्पल देखना और शेयर करना, लाइक करना और प्लीज सब्सक्राइब करना ना भूलना, ठीक है। थैंक यू, धन्यवाद।